Hello Freands. Once Again Welcome to my Channel CSProgramming by Madhuri Kumawi Friends, जैसे कि आप जानते हैं, मैं अपने इस चैनल पे जो है C Language में programming करती हूँ मतलब जू मैं इसमें programming करती हूँ उसमें कौन सा language में use करती हूँ тебя ?C language तो जो लूँम मेरे इस चैनल पे नए हैं वो please मेरी चैनल को subscribe कर ले and अगर आपको मेरा वीडियो पसंदा है तो please मेरी वीडियो को share करें तो friend आप जानते कि मैं हर बार जो है एक नया वीडियो लेके आती हूँ तो इस बार भी जो मेरा वीडियो है वो थोड़ा हटके है आज कर जो मेरा वीडियो है उसका नाम है program to find the addition of two matrix मतलब आज हम क्या करेंगे आप लोगों ने 12th क्लास में पढ़ा होगा matrix क्या होते है तो आज जो हम करने वाले हैं कि matrix को sum निकालेंगे उसके बाद में बताऊंगे आपको subtraction भी कैसे करते हैं दो matrix का तो चले start करते हैं सबसे पहले हम जान लेते हैं matrix होता क्या है तो हम जानते हैं कि matrix होता क्या है a matrix is just regular arrays of item मतलब matrix क्या होता है यह array of item होता है मतलब कुछ items जो होते है arrange होते है in the form of array मतलब यह क्या होता है homogeneous collection of data होता है जो कि arranged होता है in the form of rows and column a typical matrix is a regular array of number arranged in rows and column जैसा हम ने बताया आपको कि इसमें क्या होता है, matrix क्या होता है, arrangement होती है, arrays की in the form of rows and column, okay, तो इसमें क्या होते है, हमारे पास fixed number of rows होते हैं, and fixed number of columns होते हैं, तो जिसे की आप यहाँ पर देख सकते हैं, we have a matrix, and यह हमारे पास 3 cross 4 का matrix है, मतलब हमारे पास इसने number of rows कितने हैं 3 है and columns कितने हैं 4 है तो अब हम जानते हैं addition of matrix क्या होता है ठीक है तो addition of matrix क्या है कि हमारे पास जो है 2 matrix given होते हैं जिससे यहां पर देख सकते हैं आप मुझे हमें 2 matrix given है 3, 4, 2, 1 and another matrix is 1, 5, 3, 7 हमने क्या किया इन दोनों का सम निकाला then we get कैसे होता है यह जो 3 होता like 1, 1 will get added with this 1, 1 okay and this 1, 2 will get added with this 1, 2 मतलब matrix of 1 का जो 1, 1 है और matrix of 2 का जो 1, 1 है वो अपस में add हो जाते है similarly, जो matrix of 1 का 1, 2 है वो matrix of 2 के 1, 2 से add हो जाता है आपर 3 में हम 1 add करेंगे then we will get 4, 4 में 5 add करते हैं तो we will get 9 as like अगर हम 2 में 3 add करें then we will get 5 and so on, okay 1 में 7 add करें then we will get 8 तो चलिए यह तो थी verbal form में कि आखिर होता क्या matrix कैसे addition करते हैं तो अब हम चलिए इसको with the help of coding करते हैं इसका code लिखते हैं so just open our code blocks compiler, see I had already opened that and I have created a page तो अब page कैसे create कर सकते हैं, just click on file, click on new and empty file and save your file with .c extension, okay first name of file and with .c extension, see मैंने already save कर रखा इसे matrix.c extension तो चलिए start करते हैं, तो जो हमारा program है, उसका नाम क्या है? matrix addition or addition of matrix तो हम सबसे पहले header file include करेंगे that is has include यहाँ पी क्या एगा? standard input output library that is stdio.h after that we will create our main function whose return type is void okay अब हम क्या करेंगे? कुछ arrays लेंगे, ठीक है? तो हमें क्या करना? दो matrix को जो है add करवाना है तो हम क्या करेंगे? दो array लेंगे, integer type का मैं ले रही हो int arr1 जिसने मैं elements लेना चाहती हूँ 2 x 2 के मैं elements लेना चाहती हूँ और जो matrix लोंगी उसका और array लोंगी उसका नाम क्या है? arr2 इसमें भी मैं 2 x 2 का element लोंगी अब जो हम 3rd resultant array लेने वाले हैं उसका मैं नाम देने वाली हूँ arr3 इसमें भी मैं क्या करूंगी? 2 x 2 का ही लोंगी अब जानते हैं अगर इन दोनों का sum करेंगे तो वह सेम हमें उतना ही size चाहिए होगा store करने के लिए values को और यहां पर मैंने ले लिया है अब यहां पर क्या करेंगे? अब यहां पर क्या करेंगे? अब मैं क्या करूंगी? कुछ और variables लोंगी like i, j, r जो कि row की, कितने number of rows में चाहिए c for column, कितने number of columns चाहिए इन सब चीजों के लिए तो अब सबसे पहले क्या करेंगे? हम user को एक message print करवाएंगे that is printf इसके अंदर क्या message होगा? enter number of row enter number of rows मतलब आपको कितने number of rows चाहिए वो user क्या करेगा? enter करेगा, ओके? अब हम इसको scanf की help से fetch कर लेंगे, % is d और हमें जो यह row है वो किसमें चाहिए? r में चाहिए तो हम यहाँ पे m% r लगा लेंगे, ओके? अब हम similarly हम क्या कर लेंगे? column के लिए भी ऐसा ही message print करवाएंगे that is enter number of columns ओके? और यहाँ पे भी हम क्या करेंगे? scanf की help से इसको fetch करवा लेंगे value column की, ओके? और इसको हम store कर देंगे c में चलिए, अब हम क्या करेंगे? तो हमने यहाँ तक यह rows and columns fetch करवा लिए उसके बाद हम क्या करेंगे? हम अब जो हम matrix के elements को fetch करवाएंगे तो यहाँ पे एक और मैं printf यूज कर रही हूँ और यहाँ पे मैं क्या message डालने वाली हूँ कि enter the element enter the elements of first matrix मतलब जो first matrix है उसके जो है elements user enter करें, ठीक है? अब हम क्या करेंगे? जो हर बार करते है, scanf यूज करके जो scanf है वो क्या होगा? एक for loop के अंदर होगा क्योंकि हमें different values को fetch करना है तो यहाँ पे क्या होगा? rule सबसे पहले initialization होता है तो मैं यहाँ पे i की value 0 initialize करें हो फिर condition check then मैं condition i की कहां तक check करूंगी? r तक that is i less than r जब भी हो तो यह कुछ scan करेगा, और यहाँ पे क्या है? हम i increment करवाते जाओंगी इस for loop के अंदर हम एक और loop बनाऊंगी for j loop j is equal to 0 j is also less than c वहाँ पे क्या था? हम i को compare करें row से बड़ यहाँ पे j को किसे करें compare? column से, okay? और जब यह condition true हो तो क्या हो? यहाँ पे scanf का function लगाएंगे और हर बर क्या हो values जो है वो array 1 में जाके store हो जाए, that is percent is d और यहाँ पे हम क्या लिखेंगे? m percent a r r 1 मतलब array of 1 में जाके सारी की सारी values जो है store हो जाए, okay? अब हम क्या करेंगे? इस loop से बाहर आएंगे और similarly जो हमने first के लिए किया है वो हम second matrix के लिए करेंगे that is printf यहाँ पे क्या मैं message print करवाने वाली हूँ? enter the elements of of second matrix ठीक है? यहाँ पे क्या है? second matrix का elements एंटर करेंगे user, okay? अब हम क्या करेंगे? इसके बाहर आजाएंगे semicolon और 7 फिर से वही सारा जो है for loop apply करेंगे for i is equal to 0 i is less than r and i++, okay? फिर क्या होगा? J के लिए हम इसी for loop के अंदर जो है j loop चलाएंगे for j is equal to 0 j is less than c and j plus-plus, हर बार j increment हो और इसके अंदर क्या हो? एक और for loop के अंदर हम मतलब loop नहीं चलाएंगे, scanf करेंगे, scanf में हम क्या करेंगे? %d, क्योंकि हमारा array 2 है वह क्या है? array 2 और यहां पर हम क्या लिखेंगे? i और यहां पर j sorry, यह i होगा j होगा, ठीक है? अब हम क्या करेंगे? इस loop के बहार आएंगे पूरे loop से बहार आजाएंगे हम यह four loop से बहार आगे अब हम क्या करेंगे? अब हमें क्या करना है? हमने दो matrixes enter करवा लिया अब हमें क्या करना है? sum print करवाना है तो हम यहां पर लिखेंगे printf function use करेंगे sum of matrixes sum of matrix is मतलब हमारी matrix का sum क्या हुआ और यहां पर मैं use करने वाली हूँ backslash n आपको आए हो backslash n का function पता होगा यह क्या करता है? मतलब यह हमेशन new line में point करता है अब हमें क्यूंकि print करवाना है sum तो यहां पर भी हम four loop use करेंगे for i is equal to 0 i is less than sorry i is less than r i plus plus हर बड़ i की value क्या हो? increment होती जाए four loop के अंदर हम एक j loop four loop i के अंदर हम j loop चलाएंगे जो की 0 से चलेगा यह कहां तक check होगा c तक check होगा और हर बड़ इसकी value क्या होगी? इंक्रिमेंट होती जाएगी अब जो main काम है हमारा हम इसके अंदर करेंगे क्योंकि हमें दो matrices को sum करना था तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे arr of third ij मतलब जो array of third है उसके i और j equal होग इसके arr of 1 ij plus arr of 2 यहाँ पे क्या जाएगा? ij मतलब इसमें क्या होगा? sum होगा जो array जो हमारा resultant array है that is array of third उसमें array of 1 और array of 2 की सारे points को sum किया चाहेगा अब हम यहाँ पे message print करवाएंगे that is printf इसके अंदर क्या एगा? printf के अंदर हम %d use करेंगे and यहाँ पे हम एक और चीज़ use करने बाले backslash t यह use होता है tabular spaces के लिए और और अब हम यहाँ पे क्या करेंगे array of third यहाँ पे show करवाएंगे that is arr of 3 और यहाँ पे क्या एगा i and another one is j okay so now we'll put here semicolon and हम इस लूप से बाहर जाएंगे okay और इस लूप के बाहर आएंगे friends यह ध्यान ही है मैं जे लूप के बाहर आई हूँ आई लूप के बाहर नहीं तो आई लूप के अंदर हम लिखेंगे printf का एक और message प्रिंट करोंगी इसमें हम backslash end लिखेंगे मतलब हमारा first row completely fill हो जाए तो यह new row में चला जाए okay new line है और with that हमारा यह program ready हो गया है तो चलिए quickly सेव करते हैं with the help of control s and run यहाँ पर एक error है let's check this error okay हमने यहाँ पर main की spelling गलात लिखी है main अब इसे फिर सेव करते हैं and run करते हैं देखे यह run हो गया यहाँ पर आ रहा है enter number of rows तो चलिए मैं enter करती हूँ मुझे 2 rows चाहिए and 2 columns चाहिए अब यहाँ पर आ रहा है enter the element of first matrix तो मैं enter करने हूँ 2, 3, 4 and 5 क्योंकि हमने 2 cross 2 elements लिये थे तो इसलिए हमें यहाँ पर 4 number of elements enter करने को आ रहा है first matrix में मैं इसमें same elements add कर देती हूँ 2, 3, 4 and 5 see हमार पर sum क्या रहा है sum of matrix when you add 2 with 2 we will get 4 after that when we add 3 with 3 we will get 6, 4 with 4 we get 8 and 5 with 5 we get 10 it means हमारा यह sum of matrix है वो program बिल्कुल अच्छ से बन चुका है तो मैं with that आपको एक और इसी के साथ बता देती हूँ कि यह तो थी addition of matrix अगर आपको subtraction करना हो matrix का तो आप कैसे करेंगे तो उसमें simple है आपको जह जादा program का code जह यह चेंज करने की जरूत नहीं है you only need to do this यहाँ पर sum की जगह हम क्या लिख देंगे subtraction subtraction of sorry यहाँ पर बाकी सारी चीजे लिखी है subtraction हम लिख देंगे of matrix और यहाँ पर हम क्या गर देंगे plus की जगह यहाँ पर minus का साइन आज जाएगा and हम इसे run करके check करते हैं कि हमारा answer क्या आता है so just control s, press and run it यहाँ पर आएँ enter number of rows जैसे मेने पहले enter किया था 2 अब यहाँ पर हमें क्या आएँ matrix एंटर करने के लिख यह 5, 4, 3 and 2 अब यहाँ पर आएँ enter the second elements of the second matrix तो यहाँ पर मैं opposite वाले डालते हूँ 2, 3, 4 and 5 see देखते हैं क्या आता है अगर आप 5 में से 2 minus करेंगे then we will get 3 when we subtract 4 with 3 then we will get 1 जब हम 3 में से 4 minus करेंगे then we will get minus 1 और जब हम 2 में से 5 minus करेंगे then we will get minus 3 it means subtraction के लिए भी यह program सही है तो आपको अगर कोई doubt हो addition and subtraction of matrix में you can comment me in comment box anytime okay and क्योंकि यह हमारा जो program था वो sum के लिए था तो मैं इसे दबारा से change करके sum में लिख देती हूँ and आपको एक quick review देती हूँ कि कैसे walk करता है okay and यहाँ पर हम एक और चीज़ चेंज करेंगे यहाँ पर माइनस की जिगा plus कसाइन होगा okay तो चलिए हमने इसे कैसे किया एक review ले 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 किया हमें क्योंकि सम निकालना था इसलिए हमने दो अलग-अलग matrix लिए और थार्ड matrix लिए जो कि resultant matrix था हमने यहाँ पर कुछ variable लिए जो कि integer type के थे ij for loops and rnc for rows and column it will fetch the value of rows and column यहाँ पर हमने दो printf का function लगाया and rows and column fetch कर लिया after that हमने यहाँ पर क्या किया एक और printf का function लगाया so that we can fetch the element of the first matrix और यहाँ पर for loop के अंदर हमने scanf function के help से elements को fetch करा लिया similarly हमने यहाँ पर नीचे second matrix के लिए elements को fetch कर लिया and after that in the third for loop हमने यहाँ पर क्या किया matrix के sum करवा दिया तो हम within the for loop हमने क्या किया दोनों matrix का sum करवा के 3rd that is array of 3 में हमने इसको store करवा लिया और यहाँ पर हमने backslash T की help से उनके बीच में tabular space दे दिया and backslash N की help से हमने new line में उसे send कर दिया तो friends चली एक बड़े से फिर से run करते है and check करते है की sum चली हम इसे फिर से run करके देख लेते है मैं यहाँ पर rows 2 डाल रहे हूं columns भी 2 डाल रहे हूं matrix नहाँ पर 5, 6, 7, 8 और second matrix में डाल रहे हूं 1, 2, 3, 4 okay तो हमारा जो sum आ रहा है 6, 8, 10, 12 जो कि बिलकुल सही है तो आप चाहे तो इसे चेक भी कर सकते हैं अगर आपको इस प्रोग्राम में कोई भी डाउट हो या कोई भी आपको थोड़ा सा भी दिककत ले कि हां मुझे यह पार्ट समझ में नहीं आए तो यू कें कमेंट में इन कमेंट बॉक्स तो फ्रेंड चलिए आज के वीडियों बस इतना ही और मैं यही कहूंगे घर पे आप safely रहिए तो अगर फ्रेंड आपको मेरा वीडियो पसंद आयो तो प्लीज इसे जादे से जादे शेर कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थाइ जाओ चाहल को सब्सक्राइब कीजिए यह जित नग्या एंटे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए